हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी सी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपकी स्किन प्रॉब्लम है, आप टीनेज पार कर चुके हैं और आपकी स्किन में बहुत सारे पिंपल्स, रिंकल्स, डार्क सर्कल्स, मतलब जो भी स्किन प्रॉब्लम है उस सब का सॉल्यूशन इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखना। छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। अब मैं आपको बता देती हूँ मेथी के जो फ़ायदे। मेथी के पत्ते जो है वो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बालों के लिए भी फ़ायदेमंद है, आपको पता है बालों के लिए तो। पर यहाँ पे ये जो पत्ते हैं इसको हमने यहाँ पे बहुत ही अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे हम किस तरीके से तैयार करेंगे वो आप वीडियो में देखिए और मैं आपको इसके बेनिफिट बता देती हूँ। इसके अंदर विटामिन सी होता है जो हमारी स्किन में डार्क सर्कल्स होते हैं, रिंकल्स होते हैं, उन सबको ख़त्म करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। पुराने समय में मेथी का इस्तेमाल शरीर की बहुत सारी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता था। आयुर्वेद में मेथी का बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है। मेथी के अंदर फैलिक एसिड पाया जाता है जो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मेथी के अंदर विटामिन ए, विटामिन सी और भी बहुत सारे पोषक तत्व हो, होते हैं जो हमारी स्किन और हमारी जो स्किन बढ़ती उम्र में हमारी स्किन जो ख़राब हो जाती है उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो बस आप इसे बना लीजिए और यूज़ कीजिए एक महीना, तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलेगा। तो यहाँ पर मेथी के पत्ते को मैंने अच्छे से वॉश किया है। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाल लिया है, आप चाहें तो गुलाब जल इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हमें मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा जूस बन करके तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे ऐसे ही अपने हेयर में अप्लाई कर सकते हैं, पर हम यहाँ पर बना रहे हैं फेस के लिए। तो मेथी के अंदर जो है एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़र करता है और ड्राइनेस को भी कम करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपकी स्किन पे मुहासे की जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं तो इसके अंदर आप मुलेठी पाउडर ऐड करके आप इसे अपने फेस पर टोनर के रूप में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मुहासे जो होंगे वो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। मेथी के अंदर भरपूर पोषक तत्व होते हैं जो हमारी स्किन के लिए फ़ायदेमंद हैं। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ग्लिसरीन, क्योंकि हम इसे अपने फेस पे यूज़ करेंगे तो आप इसके अंदर ग्लिसरीन ज़रूर ऐड कीजिए। ये सर्दियों के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। अब मैं इसके अंदर डालूँगी एलोवेरा जेल। तो एलोवेरा जेल के जो भी फ़ायदे हैं आपको पता है। तो बहुत ही होम रेमेडी जो होती है हमारी स्किन को फ़ायदे करती है, साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल भी नहीं होता है, पर रिज़ल्ट जो भी मिलता है वो परमानेंटली मिलता है। तो बस हमारा जो टोनर है बन करके तैयार हो गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसका कलर जो है थोड़ा गहरा हो जाएगा और आप इसे कोई भी एयर टाइट बॉटल के अंदर स्टोर कर सकते हैं। आप इसे फ्रिज में ही रखिए क्योंकि ये जो होम रेमेडी होती है वो बाहर ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाती हैं। तो इसके लिए आप इसे फ्रिज के अंदर स्टोर कर लीजिए और एक महीने तक आप इसे अपने स्किन के ऊपर यूज़ कीजिए रात को और मॉर्निंग में आप अपने फेस को वॉश कर लीजिए। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट जो है वो आपको मिलने वाला है। तो कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और भी नई नई वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और कमेंट करके भी बताना कि आपको यह रेमेडी कैसी लगी और इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट रेमेडी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखना। अब मैं आपको बता देती हूँ इसका यूज़ आप किस तरीके से करेंगे। तो आपको थोड़ा सा लिक्विड लेना है और अपने फेस पर हल्के हाथों से मसाज करना है दस मिनट तक, जिससे क्या होगा कि वो थोड़ा सूखने लगेगा। तो सूख जाने के बाद आप इसे ऐसे ही छोड़ लीजिए। मॉर्निंग में जब भी आप उठते हैं तो इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए। आपको फेस वॉश की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, मतलब जो रेडीमेड फेस वॉश आते हैं ना मार्केट में, उनकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए।